आज मैं आप सभी के लिए सैलेड recipe लेकर आई हूँ, जो कि काफ़ी टेस्टी यमी के साथ हेल्दी भी है और प्रोटीन तो भरपूर है। यदि वेट लॉस की जर्नी में है तो इसे खाएंगे तो आसानी से वेट लॉस हो जाएगा और फील भी नहीं होगा कि आप डाइट पे हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं shweta, Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। सैलेड के लिए बोनलेस Chicken का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये 250 ग्राम है। इसे बॉईल कर लेते हैं। बॉईल करने के लिए पानी कम से कम लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे। इसमें नमक डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और कवर करके कुक करूँगी ताकि जल्दी हो जाए। इसमें फ्लेवर के लिए होल स्पाइसेस डाल सकते हैं। गैस फ्लेम मीडियम में रखी हूँ। मीडियम में रखकर 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। इसे मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बॉईल कर रही हूँ। 10 मिनट हो चुका है, कवर हटा लेती हूँ। कभी भी Chicken को ओवर कुक नहीं करना है। Chicken अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब इसे पानी से सेपरेट कर लेते हैं। और ये जो बॉईल किया हुआ पानी है ना, ये बहुत ही फ्लेवरफुल पानी है, तो इसे आप Chicken सूप बनाने में यूज़ कर सकते हैं। सारा Chicken निकाल चुकी हूँ। इसे अब थोड़े ठंडा होने के लिए रख दूँगी ताकि ये ठंडा हो जाए तो इसे पीसेस करने में मुझे आराम हो। तो ये ठंडा हो चुका है। अब इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लूँगी। तो यहाँ मैं लंबे-लंबे स्लाइसेस में काट रही हूँ। ये देखने में अच्छा लगता है। जब डाइट पे रहते हैं तो समझ नहीं आता क्या खाएं, जो खाने में स्वादिष्ट हो। तो इस आसान तरीके से घर पर बना सकते हैं Chicken Broccoli Salad। यदि आप एक ही तरह के सैलेड खाकर बोर हो गए हैं तो मैं पहले भी Chicken सैलेड और वेज सैलेड की recipe डाली हूँ, तो उसका लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ जाकर चेक करें। Chicken कट चुका है तो इस सैलेड में मैं प्याज का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। तो एक मीडियम साइज़ के प्याज को पहले हाफ कट कर लूँगी, फिर इसके स्लाइसेस कर लूँगी। सैलेड में यदि प्याज ना पसंद हो तो इसे ना डालें। स्लाइसेस करने के बाद अब इसे अलग-अलग कर लूँगी। अब कॉर्नफ्लावर सॉल्यूशन रेडी कर लेती हूँ। तो एक ग्लास में एक चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड की हूँ, साथ में एक चम्मच हनी डाल रही हूँ। हनी से सैलेड में थोड़ी सी स्वीटनेस आएगी। अब इसमें नॉर्मल वाटर डाल के इसे मिक्स कर लेती हूँ। बस ये कॉर्नफ्लावर सॉल्यूशन रेडी है। अब सैलेड को रेडी कर लेती हूँ। तो एक कढ़ाई में एक चम्मच ऑलिव ऑयल डाली हूँ। अब इस कढ़ाई में धीरे-धीरे करके सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल देना है। तो सबसे पहले मैं वो कटे हुए प्याज को डाल दे रही हूँ, साथ ही इसमें कुछ चॉप किए हुए लहसुन को डाल रही हूँ। इसे बारीक चॉप करके रखी हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ अदरक, इसे भी लंबे-लंबे स्लाइसेस में काट ली हूँ। दोनों का स्वाद काफ़ी अच्छा लगता है सैलेड में। गैस हाई फ्लेम में रखकर बस एक मिनट के लिए पका लेना है।
अब ब्रोकली को ऐड कर रही हूँ तो इसे मैं थोड़ी सी स्टेम के साथ काटी हूँ। हाई फ्लेम में इसे थोड़ी देर के लिए मिक्स कर ले रही हूँ, फिर इसे कवर करके थोड़ी देर कुक कर लूँगी। कवर करने का रीज़न ये है कि ये ब्रोकली का जो स्टेम है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, बस उसके लिए। तो दो मिनट के लिए ही बस मैं कवर की थी। कवर हटाकर चेक कर लेती हूँ। अब इसमें नमक डालूँगी। नमक ध्यान से डालूँगी क्योंकि Chicken में भी बॉईल करते वक्त नमक डाला था। साथ ही इसमें मैं कॉर्नफ्लावर सॉल्यूशन ऐड कर दे रही हूँ। थोड़ा मिक्स करने के बाद इसे ऐड करें। अब इसमें बॉयल Chicken ऐड कर दे रही हूँ। गैस का फ्लेम मीडियम पे है। अब इसे मिक्स करने के बाद सैलेड में अच्छा सा स्वाद बनाने के लिए इसमें कुछ सीजनिंग ऐड करूँगी। हाफ लेमन जूस ऐड कर रही हूँ। वन फोर्थ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, स्पाइसनेस के लिए चिल्ली फ्लेक्स, थोड़ी ओरिगेनो की स्प्रिंकल करूँगी। अब इन सबको पकाना नहीं है, बस मिक्स करना है और ये रेडी है। अब इसे सर्व कर लेती हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, ज़रूर इसे बना कर देखें। मेरी recipe यदि आप सभी को पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।